क्या आपका कोई सप्लीमेंट का बिजनेस है और आप भी आपके बिजनेस को प्रमोट करने के लिए फेसबुक पर फेसबुक लीड एड्स रन करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल है। जी हाँ, आज का हमारा टॉपिक है send automated WhatsApp message to your supplement business lead. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा इंडिकेशन बना सकते हैं फेसबुक लीड एड्स और WhatsApp के बीच में कि जब भी कोई न्यू लीड जनरेट हो फेसबुक लीड एड्स से तो ऑटोमेटिकली वो लीड को एक ऑटोमेटेड WhatsApp मैसेज चला जाए उसके फोन नंबर पे। जी हाँ, ये पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक amazing automation and integration software है। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ये पूरा automation बनाना है। ट्रिगर में आपको लेना है Facebook lead ads, action step में आप कोई भी ऑफिशियल WhatsApp एपीआई ले लें, फॉर एग्जाम्पल इंटरेक्ट, ए आई सेंसी एक्सेट्रा। मेरे यूज केस में मैं यूज कर रहा हूँ वाटी का, जो कि एक पॉपुलर WhatsApp एपीआई है। तो दोस्तों अगर आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने फेसबुक का अकाउंट लॉगिन कर लिया मेरे ब्राउज़र में और इस पर्टिकुलर पेज पे मैं काम कर रहा हूँ जिसका नाम है लाइफ केयर सप्लीमेंट स्टोर। ठीक है, तो आप इधर पर अज्यूम कर सकते हैं कि मैं मेरे बिजनेस को प्रमोट कर रहा हूँ इस पर्टिकुलर पेज पे। यहाँ पर मैंने एक लीड एड फॉर्म भी क्रिएट कर लिया जिसकी मदद से हम टेस्ट लीड जनरेट करेंगे। ठीक है, तो ये पूरा प्रोसेस हम टेस्ट मोड में करने वाले हैं। यहाँ पर मैं कोई लाइव एड रन नहीं कर रहा हूँ। और इधर पर मैंने वाटी का अकाउंट भी लॉगिन कर लिया मेरे ब्राउज़र में। तो कुछ इस तरीके से आपको टेम्पलेट क्रिएट करना पड़ता है वाटी में, जिसकी मदद से आप WhatsApp पे मैसेज भेज सकते हैं। तो हम पूरा प्रोसेस समझेंगे कैसे आप टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे ये पूरा automation वर्क करता है। बस आपको बने रहना है मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। अब मैं चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग automation टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ, इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, इस पे आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पे आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है और सेलेक्ट फोल्डर वाली फील्ड से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी वर्कफ्लो को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट फोल्डर वाली बटन से ये चीज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा क्रिएट वर्कफ्लो पे और लेट से यहाँ पर मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ send automated WhatsApp message to your supplements business lead. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर आपकी वर्कफ्लो को। उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूँ, तो हम टेस्ट वर्कफ्लोज वाले फोल्डर में हमारी वर्कफ्लो को सेव करेंगे। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे automation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी automation में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है।
सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो चूज़ ऐप में आपको यहाँ पे सर्च करना है फेसबुक लीड एड्स, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ फेसबुक और नीचे से आपको फेसबुक लीड एड्स चूज़ कर लेना है। ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू लीड इंस्टेंट और फिर आपको क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect Facebook lead ads account. तो बेसिकली आपको यहाँ पे जो फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट है उसको कनेक्ट करना है Pabbly Connect के साथ। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक करना है connect with Facebook lead ads और आप यहाँ पे आपका कनेक्शन बिल्ड कर लेंगे। मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो फेसबुक लीड एड्स का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं पेज और lead generation फॉर्म। तो यहाँ से आपको पर्टिकुलर पेज सेलेक्ट कर लेना है जिस भी पर्टिकुलर पेज पे आप काम कर रहे हैं और यहाँ से आपको lead generation फॉर्म सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो हम किस पर्टिकुलर पेज पे काम कर रहे हैं, हम इस पर्टिकुलर पेज पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है लाइफ केयर सप्लीमेंट स्टोर। तो इस पर्टिकुलर पेज को मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। लाइफ केयर सप्लीमेंट स्टोर ये हमने इधर पर चूज़ कर लिया है। उसके बाद यहाँ से lead generation फॉर्म में चूज़ कर लूँगा तो मैं इस पर्टिकुलर फॉर्म से एक टेस्ट लीड जनरेट करूँगा जिसका नाम है कॉन्टैक्ट फॉर्म। इधर पर आप देख सकते हैं हमने ऑलरेडी ये फॉर्म को ओपन करके रखा है यहाँ पे, ठीक है। अब इधर पर मैं मेटा फॉर डेवलपर्स में क्यों काम कर रहा हूँ, क्योंकि हम ये पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहे हैं। इधर पर हम टेस्ट लीड जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। मैं कोई लाइव एड रन नहीं कर रहा हूँ, इसलिए हम ये पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहे हैं। इधर पर एक इंपॉर्टेंट नोट भी गिवन है, please note that after clicking the save and send test button you will need to generate sample submission of a lead ads form by clicking on the preview form button and filling on the form. Make sure that the lead generation form is live before making the sample submission. तो इधर पर लिखा है कि जब आपका जो lead generation फॉर्म हो वो लाइव होना चाहिए जब आप उसमें सैंपल सबमिशन करें, ठीक है। तो हम तो पूरा प्रोसेस टेस्ट मोड में कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर मैंने मेटा फॉर डेवलपर्स का पेज खोल के रखा है, ठीक है। तो इधर पर हम क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे और यहाँ पर आप देख सकते हैं शो रहा है waiting for webhook response. Note में लिखा है ना, log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो इसका मतलब ये हुआ हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है फेसबुक लीड एड्स में जिसकी मदद से हमको Pabbly Connect में रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो, ठीक है। तो मैं आपको ले चलता हूँ यहाँ पर मेटा फॉर डेवलपर्स के पेज पे। इधर से आप पेज सेलेक्ट कर लेंगे, पर्टिकुलर पेज फॉर्म सेलेक्ट कर लेंगे, फिर आपको यहाँ पे प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं फॉर्म हमारी स्क्रीन पे खुल गया। इधर पर मैं डमी डिटेल्स फिल करूंगा, इधर पर मैं डिटेल्स कैप्चर कर रहा हूँ, email, full name, mobile number, ठीक है। आप जो भी डिटेल्स कैप्चर करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फॉर्म क्रिएट कर लेंगे। तो आइए इधर पर डमी डिटेल्स फिल करता हूँ। लेट से ईमेल हम दे देते हैं demo at the rate Pabblytues dot com, ठीक है। फुल नेम हम दे देते हैं फॉर एग्जाम्पल डेमो यूज़र, और फ़ोन नंबर में हम यहाँ पे एक डमी फ़ोन नंबर ऐड कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, सबमिट कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं thanks you are all set. तो बेसिकली हमने इधर पर एक टेस्ट लीड जनरेट कर लिए इस पर्टिकुलर लीड एड फॉर्म में। Pabbly Connect में वापस चलते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर ईमेल आईडी शो रही है demo at the rate Pabblytudes dot com, full name यहाँ पे शो रहा है डेमो यूजर, फोन नंबर में डमी फोन नंबर यहाँ पे शो रहा है, क्रिएटेड डेट एंड टाइम यहाँ पे मिल गया है, आईडी यहाँ पे शो रही है, फॉर्म आईडी यहाँ पे मिल गई है और कुछ अदर डिटेल्स यहाँ पे शो रही है। तो बेसिकली हमने हमारे automation की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। हमने एक टेस्ट लीड जनरेट करी फेसबुक लीड एड्स में और उसका रेस्पॉन्स हमने कैप्चर कर लिया Pabbly Connect में। दोस्तों यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये automation एक बार बनाना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, send automated WhatsApp message to your supplement business lead. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है जब भी हमको बिजनेस लीड कैप्चर हो फेसबुक लीड एड से तो ऑटोमेटिकली वो लीड को हम एक ऑटोमेटेड WhatsApp मैसेज भेज दें उसके फ़ोन नंबर पे, ठीक है। तो इसके लिए हमको क्या करना है, एक्शन स्टेप में आना है। यहाँ पे चूज़ ऐप में आपको कोई सी भी ऑफिशियल WhatsApp एपीआई चूज़ कर लेना है, फॉर एग्जाम्पल इंटरेक्ट ए आई सेंसी या फिर वाटी। मेरे यूज़ केस में मैं यूज़ कर रहा हूँ वाटी का, पर हम सर्च करते हैं वाटी, नीचे से हम वाटी चूज़ कर लेंगे। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है सेंड टेम्पलेट मैसेज और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट वाटी अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे वाटी और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पे चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पे डालना है एपीआई एंड पॉइंट और एक्सेस टोकन। और ये दोनों फील्ड्स आपको कहाँ से मिलेगी, navigate to top on your Wati dashboard, click on hamburger icon, then click on API docs to find your API end point and access token. तो बेसिकली आपको क्या करना है, वाटी का अकाउंट लॉगिन कर लेना है आपके ब्राउजर में, फिर आपको यहाँ पे जाना है एपीआई डॉक्स पे। तो इधर पर आपको एक्सेस टोकन और एपीआई एंड पॉइंट मिल जाएगा वाटी अकाउंट का। इन दोनों को आपको कर लेना है कॉपी और सिंपली यहाँ पे Pabbly Connect में आके इन दोनों को यहाँ पे कर देना है पेस्ट। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है, तो आप इधर पर कनेक्शन बिल्ड कर लेंगे वाटी का Pabbly Connect के साथ। मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप देख सकते हैं हमारा जो वाटी का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया कनेक्ट। अब नीचे आप फीस देख सकते हैं WhatsApp number, template, broadcast name, custom params, ठीक है। तो इधर पर आपको व्हाट्सएप नंबर देना है पर्टिकुलर लीड का। अब यहाँ पर आप नंबर मैनुअली टाइप नहीं करेंगे, इधर पर आपको मैपिंग का इस्तेमाल करना है जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, ठीक है। तो डेटा आप मैप कैसे करेंगे, ये आप क्लिक करेंगे इधर पर तो प्रीवियस स्टेप का जो भी रेस्पॉन्स होगा वो आपको इधर पर मिल जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको डेटा मैप करना है। ये हमने मोबाइल नंबर मैप कर दिया, एक डमी मोबाइल नंबर हमने मैप कर दिया जो हमको रिसीव हुआ प्रीवियस स्टेप में। इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसका इंपॉर्टेंस ये है कि एक बार आप यहाँ पे डेटा मैप कर देंगे प्रीवियस स्टेप से, उसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट होगा। मतलब ये जो मैंने फ़ोन नंबर यहाँ पे प्रीवियस स्टेप से मैप कर दिया, अब जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा, जो भी हमको न्यू लीड की डिटेल्स यहाँ पर रिसीव होगी, जो न्यू नंबर हमको रिसीव होगा, वो नंबर ऑटोमेटिकली इस नंबर की जगह जाएगा और ये नंबर चेंज हो जाएगा क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इधर पर मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब आप ये सोचोगे ये डमी फ़ोन नंबर, इस पर WhatsApp मैसेज कैसे जाएगा, तो अभी मैं बाद में जब आपको WhatsApp मैसेज दिखाऊंगा, जब इस नंबर को रिप्लेस करूंगा, मैं मैनुअली वैलिड फ़ोन नंबर डालूंगा जिसकी मदद से मैं WhatsApp पे आपको एक मैसेज शो कर पाऊँ। लेकिन जब आप ये automation बनाएंगे तो आपको इधर पर मैपिंग का ही इस्तेमाल करना है, आप इधर नंबर मैप ही करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से टेम्पलेट चूज़ कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर टेम्पलेट पे आप काम कर रहे हैं। तो जो भी टेम्पलेट्स आपने क्रिएट करके रखी होंगी वाटी में, वो आपको इधर पर मिल जाएंगी। हम हमारी टेम्पलेट यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। हम लाइफ केयर सप्लीमेंट्स नाम की जो टेम्पलेट है इस पर काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ लाइफ केयर सप्लीमेंट्स। ओके, तो आप इधर पर देख सकते हैं हमने लाइफ केयर सप्लीमेंट्स नाम की टेम्पलेट यहाँ पे चूज़ कर ली है। उसके बाद ब्रॉडकास्ट नेम देना है आपको और कस्टम पैराम्स देना है। अब ये दोनों फील्ड्स मैं आपको समझाता हूँ टेम्पलेट की मदद से, ठीक है। वाटी बजाते हैं तो हम इस पर्टिकुलर टेम्पलेट पे काम कर रहे हैं, लाइफ केयर सप्लीमेंट्स पे, ठीक है। और अगर आप न्यू टेम्पलेट क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे सिंपली न्यू टेम्पलेट मैसेज पे क्लिक करना है। इधर से आप न्यू टेम्पलेट क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। हम आ जाते हैं एग्जिस्टिंग टेम्पलेट पे, तो टेम्पलेट का नाम है लाइफ केयर सप्लीमेंट्स, कैटेगरी है मार्केटिंग, इंग्लिश है लैंग्वेज, लैंग्वेज है इंग्लिश, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रॉडकास्ट टाइटल मैंने रखा है टेक्स्ट, ठीक है, लाइफ केयर सप्लीमेंट स्टोर। तो जो ब्रॉडकास्ट टाइटल होता है वो एज अ हेडर की तरह वर्क करता है। इधर पर मैंने टेक्स्ट रखा है तो ये एज अ हेडर की तरह मैसेज जाएगा, इधर पर आप देख सकते हैं, ठीक है। जो भी वर्ड आप रखना चाहते हैं, मैंने बिजनेस का नाम यहाँ पे रख दिया है। अगर आप इधर पर मीडिया चूज़ करते हैं, ठीक है, एक ऑप्शन आता है मीडिया का, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ न्यू टेम्पलेट मैसेज पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं मीडिया का ऑप्शन भी मिलता है। तो इधर पर आप इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं, वीडियो, डॉक्यूमेंट, मतलब जो भी फाइल आप मैसेज के पहले भेजना चाहते हैं, चाहे वो इमेज हो, वीडियो, चाहे डॉक्यूमेंट हो, तो वो फाइल का आप यूआरएल इधर पर ऐड कर दें या फाइल को अपलोड कर देंगे तो वो एज अ, हेडर की तरह जाएगा हर मैसेज के पहले, ठीक है। फिर आप बॉडी में स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट कर लेंगे, ठीक है। ऐड वेरिएबल ये भी यहाँ से कर सकते हैं, मतलब जो वैल्यू आप हमेशा डायनेमिक चाहते हैं उसको आप ऐसा ऐड वेरिएबल यहाँ पे रखें जिसकी मदद से इधर पर कस्टम पैराम्स में आप उसकी वैल्यू दे देंगे तो हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा और वैल्यू आप इधर पर मैप करेंगे, ठीक है। तो इधर पर मैं एग्जिस्टिंग टेम्पलेट खोल लेता हूँ, लाइफ केयर सप्लीमेंट्स नाम की टेम्पलेट है, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट कर लिया। हेलो के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक वेरिएबल है नेम, ठीक है। Thank you for contacting us, we have some special offers for you, enjoy forty percent off on your all orders this month, plus extra ten percent off on your first two orders, apply coupon code life care first ten, ठीक है। Thank you team life care supplements. तो आप देख सकते हैं कितना अमेजिंग यहाँ पे मैंने स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है जो मैं मेरे कस्टमर को भेजूंगा, ठीक है, मतलब पर्टिकुलर लीड को भेजूंगा। और उसके बाद इधर पर आप देख सकते हैं सैंपल कंटेंट है डमी। तो बेसिकली जो भी वेरिएबल्स आप इधर पर रखेंगे उसका सैंपल कंटेंट आपको इधर पर देना है। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल वेरिएबल है नेम, तो हमने सैंपल वैल्यू दे रखी है डमी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको टेम्पलेट क्रिएट करना है, ठीक है। Pabbly Connect में वापस चलते हैं। इधर पर ब्रॉडकास्ट नेम आपको एज इट इज़ देना है, जो ब्रॉडकास्ट टाइटल आपने इधर पर रखा होगा, ठीक है। तो इधर पर हमने लाइफ केयर सप्लीमेंट स्टोर रखा है, ठीक है। इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, ओके।
और इधर पर हम एज इट इज़ इधर पर ब्रॉडकास्ट नेम दे देते हैं लाइफ केयर सप्लीमेंट स्टोर, ठीक है। एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं, ऑल राइट, ठीक है। और इधर पर कस्टम पैरेंट्स में आपको ये पर्टिकुलर फॉर्मेट फॉलो करना है, ठीक है। इसको हम कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ठीक है। और वेरिएबल जो है, जो भी वेरिएबल होगा उसका नेम इधर पर जाएगा। तो वेरिएबल हमारा फर्स्ट है नेम, ठीक है, और वैल्यू हमको मैप करना होगा प्रीवियस स्टेप से, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो ये हमने नेम मैप कर दिया डेमो यूज़र, ठीक है। अब आपको क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे। तो आपको कुछ इस तरीके का रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा जो कि एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स होगा। इधर पर आपको टेम्पलेट नेम मिल जाएगा, पैरामीटर्स जो आपने ऐड करके रखे होंगे वो आपको रेस्पॉन्स में मिल जाएंगे। इधर पर फ़ोन नंबर यहाँ पे शो होगा और कुछ अदर डिटेल्स यहाँ पे शो हो रही हैं, ठीक है। तो इधर पर आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट स्टेटस इनवैलिड, क्योंकि एक डमी फ़ोन नंबर है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस नंबर को रिप्लेस करेंगे। इधर पर मैं एक वैलिड फ़ोन नंबर डाल देता हूँ जिसकी मदद से मैं WhatsApp पे आपको मैसेज शो कर पाऊँ। तो यहाँ पर मैं एक वैलिड फ़ोन नंबर डालता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने एक वैलिड फ़ोन नंबर डाल दिया है। अब हम क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया। इधर पर फ़ोन नंबर चेंज हो गया, वैलिड फ़ोन नंबर यहाँ पे शो हो रहा है और पूरी की पूरी डिटेल्स यहाँ पे सेम ही शो हो रही है, बस इधर पर वैलिड फ़ोन नंबर यहाँ पे शो हो रहा है। और इधर पर आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट स्टेटस अब वैलिड शो रहा है क्योंकि एक वैलिड फ़ोन नंबर है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ जो मैसेज मेरे को रिसीव हुआ है इस वैलिड फ़ोन नंबर पर, उसका स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखाता हूँ। और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके का मैसेज हमको रिसीव हुआ है, life care supplement store, hello demo user, इधर पर नेम आ गया क्योंकि हमने पैरामीटर में नेम दिया था वहाँ पे। उसके बाद thank you for contacting us, we have some special offers for you. और इधर पर आप देख सकते हैं ऐसा का ऐसा मैसेज यहाँ पे रिसीव हो गया जो हमने ड्राफ्ट करा था वाटी में। तो कुछ इस तरीके से आप पर्टिकुलर लीड को ऑटोमेटेड WhatsApp मैसेज भेज सकते हैं उनके WhatsApp नंबर पे। Pabbly Connect में वापस चलते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से automation वर्क करता है। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस automation में ट्रिगर में हमने लिया Facebook lead ads trigger event, हमने लिया new lead instant, action step में हमने लिया वाटी एक्शन इवेंट, हमने लिया सेंड टेम्पलेट मैसेज, जिसकी मदद से हमने पर्टिकुलर लीड के फ़ोन नंबर पर उसको WhatsApp मैसेज भेज दिया। तो दोस्तों बिना किसी कोडिंग स्किल्स के automation आप बना सकते हैं। इधर पर लिखा है इंस्टेंट, मतलब पूरा प्रोसेस इंस्टेंटली वर्क करता है, मतलब आपको ये automation एक बार बना लेना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली तुरंत ही अपना काम करेगा। तो दोस्तों अगर आप भी इस पूरे automation पे काम करना चाहते हैं या इस automation को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंडिकेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपकी कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।